नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का ATULYA R S के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। तो दोस्तों, हमने शुरू किया था रीट पात्रता परीक्षा दो हज़ार बाईस का जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है सामाजिक अध्ययन का, उसका सिलेबस। और इसी सिलेबस के अंतर्गत एक क्लास अपनी हो चुकी थी, आज दूसरी क्लास है और इस क्लास में हम बात करने वाले हैं वैदिक संस्कृति के विषय में। दोस्तों, ये जो हमारा सिलेबस था इसको अपने यूनिट वाइज और टॉपिक वाइज हमने शुरू किया है। ये हमारा पहला टॉपिक जो है सिंधु घाटी सभ्यता हमने पिछली क्लास में पूरा कर लिया है। आज इस वीडियो में अपने इस पूरे टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं वैदिक संस्कृति को। ऋग्वैदिक और उत्तर वैदिक दोनों की अपने अच्छे से यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो थोड़ी लंबी होगी, पेशेंस बनाए रखें, पूरा ध्यान आप स्क्रीन पे रखें और ज़्यादा से ज़्यादा समझने की, याद करने की कोशिश करें। मुझे उम्मीद है ये क्लास आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभप्रद होगी। बहुत ही अच्छा कंटेंट आपके लिए तैयार किया गया है और सभी ज़रूरी फैक्ट जो आप कहते हो कि R B S C, N C E R T सब इसमें डाला हुआ है और उससे कहीं लेवल हाई है दोस्तों। तो मुझे नहीं लगता है कि इसके बाद में भी कोई प्रश्न आपको कहीं और से देखने की आवश्यकता रहेगी। दोस्तों, मेरा प्रयास रहता है कि आपको इतना अच्छा और इतना पूरा कंटेंट दे दिया जाए कि इसके बाद में आपको किसी और चीज़ को पढ़ने की आवश्यकता न पड़े। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है ये क्लास भी आपको पसंद आएगी। हमेशा की तरह इसे लाइक कर दीजिएगा और अगर आप इससे कुछ सीखें तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों, हम बात करेंगे वैदिक काल के विषय में। तो दोस्तों, हमने पढ़ा था सिंधु संस्कृति का काल, सिंधु सभ्यता का। तो सिंधु संस्कृति के पतन के बाद, सिंधु संस्कृति का जब पतन होता है तो उसके बाद में भारत में एक नवीन सभ्यता का उदय होता है, एक नई सभ्यता का विकास होता है, जिसे हम वैदिक या आर्य सभ्यता के नाम से जानते हैं। तो बड़ी सिंपल सी बात है, सिंधु संस्कृति के बाद में, सिंधु सभ्यता के बाद में कौन सा काल आता है? वैदिक काल आता है दोस्तों, जिसे हम आर्य सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। भारत में जो आर्य हैं उनकी पहचान नार्डिक प्रजाति से की गई है। कौन सी प्रजाति से की गई है दोस्तों? नार्डिक नस्ल जिसको हम कहते हैं प्रजाति, जैसे प्रोटो ऑस्ट्रेलियाड होती है उसी प्रकार से नार्डिक प्रजाति से की गई है। तो बड़ा अच्छा क्वेश्चन आपका यहाँ से बनता है कि आर्यों की पहचान किस प्रजाति से है या किस प्रजाति से वो संबंधित माने जाते हैं, तो नार्डिक प्रजाति से। अब हम कहें आर्यों को लिपि का ज्ञान था तो हम ऐसा कह सकते हैं कि आर्यों को लिपि का ज्ञान नहीं था, वो लिखते नहीं थे दोस्तों। इसीलिए वे अपने ज्ञान को सुनकर एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचाते थे। जैसा हमने देखा होगा गुरुकुल पद्धति होती थी, ऋषि को ज्ञान होता था, वो श्लोक को जो अपने जो श्लोक उसको याद होते थे वो शिष्यों को याद करवा देता था, समझा देता था। इस प्रकार से जो उनका ज्ञान है वो सुनकर एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचता था और इसीलिए सुनकर पहुंचता था, इसीलिए वैदिक साहित्य को श्रुति साहित्य भी कहा जाता है। और इसी का एक अन्य नाम क्या आता है दोस्तों? इसे संहिता भी कहा जाता है। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, वैदिक काल वैदिक साहित्य से संबंधित है और वैदिक साहित्य को श्रुति साहित्य भी कहा जाता है, क्योंकि ये सुनकर, इसका जो ज्ञान था वो सुनकर एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंच रहा था, इसलिए हम इसे श्रुति साहित्य भी कहते हैं। एक जर्मन विद्वान है मैक्स मूलर, वो मानते हैं कि ये जो आर्य, अब देखिएगा भारत में जो आर्य सभ्यता है, जो वैदिक सभ्यता है, जो सिंधु सभ्यता के बाद में आई, वो किसकी then है, किससे बनी हुई मानते हैं? अपने आर्यों से मानते हैं, इसलिए इसे आर्य सभ्यता भी कहते हैं। तो यहाँ पर ये प्रश्न रह जाता है भी आर्य थे कौन? तो मैक्स मूलर जो है वो आर्यों का मूल स्थान मध्य एशिया में बैक्ट्रिया को मानते हैं। और बैक्ट्रिया कौन सा है? आल्प्स पर्वत का जो पूर्वी क्षेत्र है यूरेशिया में है, उसी को बैक्ट्रिया कहते हैं दो अपने। तो यहाँ से जो हमें याद रखना है, वैदिक सभ्यता को आर्य सभ्यता भी कहते हैं, नार्डिक प्रजाति से आर्यों की पहचान होती है और ये इनके पास में लिपि नहीं थी तो अपने ज्ञान को सुनकर एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचाते थे, इसलिए हम इसे श्रुति साहित्य भी कहते हैं। और मैक्स मूलर के अनुसार आर्यों का जो मूल स्थान है वो मध्य एशिया था और मध्य एशिया में बैक्ट्रिया था दोस्तों। अब यहाँ एक चीज़ जो इसकी पहचान में आती है कि भारतीय ग्रंथ जो ऋग्वेद है, प्रथम वेद है, और एक ईरानी ग्रंथ है जेंद अवेस्ता, इनके आचार विचार में हमें काफ़ी समानता देखने को मिलती है। ये क्वेश्चन बहुत बार आ जाता है कि जेंद अवेस्ता से जो है किसके समान है या अपने ऋग्वेद के समान कौन सा अन्य ग्रंथ है, तो ईरानी ग्रंथ है जेंद अवेस्ता, जहाँ से काफ़ी सिमिलरिटी यहाँ देखने को मिलती है। अब देखिएगा दोस्तों, वैदिक काल की जो जानकारी है, आर्यों की जो जानकारी है, वो हमें वेदों से ही मिलती है। इसी कारण से हम इसे वैदिक संस्कृति भी कहते हैं। वैदिक काल कहें, वैदिक संस्कृति कहें, आर्य संस्कृति कहें, ये सारी की सारी एक ही है दोस्तों। अब हम कहें इसका काल कौन सा माना जाता है, तो पंद्रह सौ ईसा पूर्व से लेकर के छह सौ ईसा पूर्व तक का जो काल है, कालखंड है, उसे ही हम वैदिक या ऋग्वैदिक सभ्यता के नाम से जानते हैं। तो पूरा कालक्रम कौन सा है? पंद्रह सौ से छह सौ। अब हम इसके समय निर्धारण की बात करें तो इसे दो भागों में हम बांटते हैं। नंबर एक आता है ऋग्वैदिक काल और नंबर दो आता है उत्तर वैदिक काल। तो पंद्रह सौ से लेकर के एक हज़ार ईसा पूर्व तक का जो टाइम है वो ऋग्वैदिक काल है। एक हज़ार ईसा पूर्व से लेकर के छह सौ ईसा पूर्व तक का जो काल है उसे अपने उत्तर वैदिक काल के नाम से जानते हैं। तो पूरा काल कितना है? पंद्रह सौ से छह सौ ईसा पूर्व का जो समय है वो वैदिक काल का टाइम आता है, जिसे अपने दो भागों में बांटते हैं। एक अपना ऋग्वैदिक काल है, एक उत्तर वैदिक काल है। ये अपना पंद्रह सौ से एक हज़ार रह गया और ये अपना कौन सा रह गया, एक हज़ार से लेकर के छह सौ ईसा पूर्व तक का टाइम आता है। अब हम बात करें कि ये जो आर्य थे, जिसके नाम पर अपने इतनी बात कर रहे हैं, आर्य सभ्यता थी, आर्यों ने ही इसको बसाया था, आर्य कहाँ से आए थे, तो हमारे पास में एक प्रश्न बन जाता है कि आर्यों का मूल स्थान कौन सा है।
तो दोस्तों जैसा अभी हमने पढ़ा था मैक्स मूलर को, तो मैक्स मूलर के अनुसार आर्यों का जो मूल स्थान है वो कौन सा है? मध्य एशिया है। और इसके प्रमाण या हम कहें कि मिलते जुलता ग्रंथ है जैंद अवेस्ता। और भारतीय आर्यों का प्राचीनतम ग्रंथ कौन सा है? देखिए ऋग्वेद है। इन दोनों में काफ़ी समानता है। ईरानी आर्य जो हैं उनका प्राचीनतम ग्रंथ कौन सा है? जैंद अवेस्ता है। और भारतीय आर्यों का प्राचीनतम ग्रंथ कौन सा है? ऋग्वेद है। और दोनों के अंदर काफ़ी समानताएं हमें देखने को मिलती हैं। तो आर्यों का जो मूल स्थान है यूरोप में माना, तो यूरोप में मानने वालों में तीन मत हमारे पास में प्रचलित है। एक तो हंगरी से पी गाइज, भौगोलिक परिस्थितियों के आधार पर ऐसा मानते हैं, इसको याद ही करना पड़ेगा। जर्मनी डॉक्टर पेंथा है, शारीरिक रचना के आधार पर यहाँ से मानते हैं। दक्षिणी रूस डॉक्टर नेहरिंग जो है खुदाई में मिले पात्रों के कारण मानते हैं। तो आर्यों का मूल स्थान जो है यूरोप से है। इस मत को मानने वाले कितने कितने जो है मत प्रचलित है? तो तीन मत प्रचलित है। एक तो हंगरी से, एक जर्मनी से और तीसरा दक्षिणी रूस से आए थे ये। तो हंगरी को मानते हैं पी गाइज भौगोलिक परिस्थितियों के आधार पर, जर्मनी मानते हैं डॉक्टर पेंथा शारीरिक रचना के आधार पर, ऐसी ही है। <clears throat> दक्षिणी रूस से मानते हैं डॉक्टर नेहरिंग खुदाई में मिले पात्रों के कारण मानते हैं दोस्तों। अब देखिएगा बाल गंगाधर तिलक जो हैं वो आर्यों का मूल स्थान कौन सा मानते हैं? उत्तरी ध्रुव मानते हैं। और ये मानते हैं कि आर्य जो है उत्तरी ध्रुव से भारत में आए थे। इन्होंने अपनी पुस्तक the Arctic home of the Aryans में लिखा है कि कि ये जो अपने उत्तरी ध्रुव है उसमें छः दिन व छः माह की रात का उल्लेख है, जैसा ध्रुव में होता है। इसमें इन्होंने कहा कि ये जो चीज़ें वहाँ उसमें वर्णन हमें देखने को मिलती है कि जो अपना छः महीने का दिन है, छः महीने की रात है, तो ऐसा हमें वहाँ पर भी देखने को मिलता है। तो इसलिए कह सकते हैं कि ये कहाँ से आए थे? ये आए थे उत्तरी ध्रुव से, है ना। तो इनके जो ग्रंथ है इसमें ये बताया गया है कि छः महीने, जिन छः महीने की रात दिन की चर्चा की गई है वैसा तो ध्रुवों पर होता है, तो इन्होंने उसको देखा होगा तभी वहाँ से यहाँ पर ये आए थे दोस्तों। स्वामी दयानंद सरस्वती की बात करें तो वो आर्यों का मूल स्थान कौन सा मानते हैं? तिब्बत मानते हैं। दोस्तों बहुत सारे मत प्रचलित हैं। राष्ट्रवादी जो है आर्यों का स्थान भारत ही मानते हैं। राष्ट्रवादी क्या कहते हैं? भारत ही था और ये कहीं से भी नहीं आए थे। इस विषय में भी तीन मत प्रचलित है कि आर्य सप्त सिंधु प्रदेश में रहते थे पहले, इसमें डॉक्टर संपूर्णानंद और अविनाश चंद्र दास का नाम आता है। एक ये कहते थे कि कश्मीर से आए थे, एल डी करला कहते हैं। और सबसे उपयुक्त जो स्थान है वो किसको माना जाता है? मध्य एशिया को ही माना जाता है दोस्तों। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए भी सबसे सटीक या सबसे सही मत कौन सा है तो मध्य एशिया को ही स्वीकार किया जाता है।
संयुक्त राष्ट्र संघ ने इस मध्य एशिया की परिभाषा में किसको शामिल किया है? पांच देशों को शामिल किया है, जिसमें उज्बेकिस्तान आता है, तुर्कमेनिस्तान आता है, तजाकिस्तान, किर्गिस्तान और कजाकिस्तान आता है। ये पांच देश जो हैं वो मध्य एशिया में शामिल है और ये मानते हैं ये इधर से ही आए थे दोस्तों। फिर हम देखें वैदिक साहित्य के स्रोत कौन कौन से हैं, कौन कौन सा वैदिक साहित्य है। तो वैदिक साहित्य से हमारा तात्पर्य चारों वेद, विभिन्न ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक और उपनिषद से आता है। एक, दो, तीन और चार, ये चारों किसमें आते हैं? हमारे वैदिक साहित्य में आते हैं। तो दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए भी वैदिक साहित्य में कौन कौन से शामिल हैं, तो वेद हैं, ब्राह्मण हैं, आरण्यक है और उपनिषद है। ब्राह्मण ग्रंथ होते थे ना, जैसे आरण्यक ग्रंथ है ना, जैसे वेद ग्रंथ है, उसी प्रकार से ब्राह्मण ग्रंथ का नाम है, तो ब्राह्मण ग्रंथ हुआ करते थे। तो ये चार जो ग्रंथ हैं वैदिक साहित्य में, इन चारों को शामिल किया जाता है, वेदों को, ब्राह्मण को, आरण्यक को और उपनिषद को, ये चारों शामिल किए जाते हैं। उपवेद की अगर हम बात करें तो अत्यंत परवर्ती है, बाद का है, इसलिए वैदिक साहित्य का अंग नहीं माना जाता। इनको हम उत्तर वैदिक साहित्य में रखते हैं। बहुत अच्छा प्रश्न यहाँ से बनता है, निम्न में से वैदिक साहित्य में कौन कौन से शामिल है? तो चारों वेद हैं, ब्राह्मण है, आरण्यक है, उपनिषद है, इन्हें वैदिक साहित्य में अपने देखते हैं। उपवेद जो है वो वैदिक साहित्य में नहीं आते हैं। वैदिक साहित्य को हम श्रुति साहित्य भी कहते हैं, क्योंकि इसका अर्थ जो होता है सुनकर लिखा हुआ, और ये हमें पता है कि ये सुनकर के ही आगे से आगे चल रहा था, तो वैदिक साहित्य को श्रुति के नाम से भी जानते हैं। वैदिक साहित्य को हमने अपौरुषेय और नित्य भी कहा है दोस्तों। अपौरुषेय इसलिए क्योंकि इसको ईश्वर ने नहीं लिखा है, बल्कि ये ऋषि को आत्मज्ञान के द्वारा मिला। ईश्वर ने क्या किया, किसी ऋषियों को आत्मज्ञान करवाया और इसी से इसकी पुष्टि हुई, और उन्हीं ऋषियों से फिर आगे से आगे अन्य ऋषियों तक चलता रहा और बाद में इसको लिपिबद्ध किया गया था। तो नित्य यानी आगे से आगे चलता रहा, और अपौरुषेय यानी इसको स्वयं ईश्वर ने लिखा था और इसको डायरेक्ट जो है किसको दिया गया था, ऋषियों को आत्मज्ञान के माध्यम से पहुंचाया गया था और फिर आगे से आगे ये चलता रहा था। तो ऋषियों को आत्मज्ञान के द्वारा इसकी पुष्टि की गई है। तो इससे जो प्रश्न बनता है कि वैदिक साहित्य कैसा है, वेद कैसे हैं, तो अपुरुषीय है, यानी पुरुषों मनुष्य के द्वारा नहीं लिखे गए हैं। पहले के तीन वेद अगर हम बात करें, ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद, इन्हें अपने वेद त्रयी कहते हैं। ये क्वेश्चन भी बहुत बार आ जाता है। वेद त्रयी में हम किसको शामिल करते हैं? ऋग्वेद को, सामवेद को और यजुर्वेद को शामिल करते हैं। अथर्ववेद जो है वो इसमें शामिल नहीं करते, क्योंकि इसमें यज्ञ से संबंधित बातें न होकर के अन्य बातें आती हैं दोस्तों।
इसके बाद में देखिएगा विंटरनिट्ज की बात करें तो वैदिक संस्कृति को दो भागों में बांटा है, ये अपने पहले डिस्कस कर चुके हैं। एक तो ऋग्वैदिक काल जिसे अपने पूर्व वैदिक काल भी कहते हैं, और ये दूसरा है उत्तर वैदिक काल। वैदिक कालीन वेदों की अगर हम बात करें तो वेदों की संख्या चार है। ऋग्वेद, ऋग्वेद कौन सा वेद माना जाता है? सबसे प्राचीन वेद है ये। यजुर्वेद, यजुर्वेद यजु का अर्थ ही यज्ञ होता है, इसमें यज्ञ से संबंधित सूक्तियों का संग्रह देखने को मिलेगा। सामवेद, सामवेद में क्या है? गीतों का संग्रह, ये गीतों के लिए जाना जाता है। हालांकि इसके अधिकांश जो गीत हैं वो कहाँ से लिए हुए देखने को मिलते हैं? ऋग्वेद से ही हमें देखने को मिलते हैं। और अथर्ववेद की अगर हम बात करें तो इसमें तंत्र और मंत्रों का संग्रह किया गया है दोस्तों। तो वेद कितने हैं? चार हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। मुझे उम्मीद है ये बात तो आपको अच्छे से पता ही होगी कि चार वेद कौन कौन से हैं। अब इनमें है क्या, उनको अपने आगे अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं, बिल्कुल एक एक चीज़ को हम देखेंगे। तो वेद शब्द की अगर हम बात करें तो वेद जो शब्द है वो विद धातु से बना हुआ है, और इस विद धातु का अर्थ क्या होता है? ज्ञान। तो वेद शब्द किससे बना हुआ है? विद धातु से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है ज्ञान। और इन वेदों में है क्या? इन वेदों में सूक्तियां हैं, प्रार्थनाएं हैं, स्तुतियां हैं, मंत्र तंत्र हैं और यज्ञ संबंधी जो भी जानकारी है वो सूत्रों के माध्यम से हमें यहाँ मिलती है। दोस्तों वेदों को हम संहिता भी कहते हैं, और इनका वेदों का संकलन किसने किया था? तो महर्षि वेदव्यास ने किया था। ये याद रखिएगा, बहुत अच्छा प्रश्न है कि वेदों का संकलन किसके द्वारा किया गया है? वेदव्यास के द्वारा। लिखा नहीं गया है, क्योंकि वेद तो कैसे थे? अपुरुषे थे, आगे से आगे ऋषियों के माध्यम से पहुंचते रहे और बाद में जाकर के इनका संकलन जो है वेदव्यास के द्वारा किया गया था। इनका संकलन किसने किया? महर्षि कृष्ण द्वैपायन, जिनको अपने वेदव्यास के रूप में भी जानते हैं। सबसे पहले हम किसकी बात कर रहे हैं? ऋग्वेद की बात कर रहे हैं। तो देखिएगा दोस्तों, सबसे पहले हम बात करें ऋग्वेद की, तो इस ऋग्वेद में विभिन्न देवताओं की स्तुति में गाए जाने वाले मंत्रों का संग्रह है। अगर आपसे पूछा जाए कि ऋग्वेद में क्या है, तो देवताओं की स्तुति में गाए जाने वाले जो मंत्र हैं उनका संग्रह है। इसकी रचना कहाँ हुई? तो इसकी रचना सप्त सिंधु प्रदेश में हुई। ये कौन सा स्थान है, इसको आगे डिस्कस करेंगे अपने। इसका संकलन किसने किया? महर्षि कृष्ण द्वैपायन ने किया था, जिनका उपनाम क्या था? वेदव्यास था। अब ऋग्वेद में कुल मंडल कितने हैं? दस। सूक्त कितने हैं? एक हज़ार अट्ठाईस। और मंत्र कितने हैं? दस हज़ार चार सौ बासठ। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से पूछा जा सकता है, ये रटा हुआ होना चाहिए। कुल मंडल दस, सूक्त एक हज़ार अट्ठाईस और मंत्र कितने? दस हज़ार चार सौ बासठ। ऋग्वेद के तीन पार्ट हैं, एक साकल है, दूसरा बालखिल्य है और तीसरा वास्कल है। कौन कौन से हैं? साकल, बालखिल्य और वास्कल। इनके नाम याद रह जाए तो भी काफ़ी है। इतना कर लोगे, ये इतना ज़रूरी नहीं है कि दस मंडल और एक हज़ार सत्रह सूक्त हैं, किसमें क्या है, ये याद रहे तो ठीक है, अन्यथा टेंशन मत लेना। सिर्फ आपको ये याद रखना है कि इसके तीन पार्ट हैं, साकल, बालखिल्य और वास्कल।
ऋग्वेद के जो दस मंडल हैं, दस में से दूसरे से लेकर के सातवें तक, यानी दो से सात तक जो मंडल है वही प्राचीन माने गए हैं। इनको वंश मंडल कहते हैं। अगर आपसे पूछा जाए भी वंश मंडल में कौन कौन से मंडलों को शामिल करते हैं, तो दो से लेकर के सात तक का, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ये जो पांच मंडल हैं वो इसमें शामिल किया जाता है। दो से लेकर के सात तक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात, यानी ये कुल छः मंडल जो हैं वो इसमें शामिल किए जाते हैं। बाकी चार मंडल जो हैं वो बाद में जोड़े गए हैं। कौन सा? एक तो पहले जोड़ा गया और सात के बाद में आठ, नौ, दस मंडल जो हैं वो बाद में जोड़े गए हैं। एक एक नंबर इसमें बाद में जोड़ा गया और आठ, नौ और दस ये तीन बाद में जोड़े गए। तो इस प्रकार से कुल कितने हैं? दस मंडल हैं। ऋग्वेद के जो ब्राह्मण लिखे गए वो क्या थे, कौन कौन से हैं? ऐतरेय और कौशितिकी है। यहाँ से कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है कि ऋग्वेद का ब्राह्मण कौन सा है जो ऋग्वेद की व्याख्या करने के लिए ही लिखे गए थे। दोस्तों ये आयुर्वेद को ऋग्वेद का उपवेद कहते हैं। अगर आपसे पूछा जाए भी ऋग्वेद का उपवेद कौन सा है तो आयुर्वेद है। ऋग्वेद का ब्राह्मण कौन सा है? ऐतरेय व कौशितिकी। और ऋग्वेद का उपवेद कौन सा है? आयुर्वेद। ऋग्वेद की सर्वाधिक पवित्र नदी की बात करें तो कौन सी है? सरस्वती थी। इसे नदीतम भी कहा गया है और ये नदियों में सर्वश्रेष्ठ है। सरस्वती कौन सी है? तो आज के समय में हम बात करें तो घग्गर के लिए इसका नाम उपयोग में लिया जाता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि ऋग्वेद की सबसे पवित्र नदी कौन सी है? सरस्वती नदी थी। इसको क्या कहा गया है? नदीतम कहा गया है। नदीतम यानी उत्तम वाला फील यहाँ पर है। नदियों में सर्वश्रेष्ठ जो नदी है उसके लिए इस शब्द का प्रयोग किया जाता है। ऋग्वेद में यमुना जो शब्द है उसका उल्लेख तीन बार किया गया है। गंगा का उल्लेख एक बार किया गया है दसवें मंडल में। कई बार यह प्रश्न पूछ लेता है कि ऋग्वेद में गंगा शब्द का, गंगा नदी का कितनी बार उल्लेख किया गया है दोस्तों? तो एक ही बार इसका उल्लेख किया गया है। अस्तोमा सदगम में ये जो वाक्य है वो भी हमने ऋग्वेद से ही लिया हुआ है। ऋग्वेद में जो देवता हैं उनमें से पुरुष देवताओं की ही प्रधानता आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी, यानी पुरुष देवता ज़्यादा हैं। इंद्र का वर्णन जो है वो सर्वाधिक है, दो सौ पचास बार, दो सौ पचास बार इंद्र शब्द का, इंद्र देवता का उल्लेख है। इंद्र को पुरंदर भी कहा गया है और पुरंदर का अर्थ होता है दुर्ग को तोड़ने वाला। तो दोस्तों गंगा का नाम कितनी बार लिया गया है? एक बार। और सबसे पवित्र नदी है सरस्वती। अस्तोमा सदगम में कहाँ से लिया है? ऋग्वेद से लिया है। ऋग्वेद में कौन से देवताओं की प्रधानता है? तो पुरुष देवताओं की प्रधानता है। इंद्र का सबसे ज्यादा प्रयोग किया गया है, लगभग ढाई सौ बार। ऋग्वेद में दस्यु हत्या का उल्लेख है। दस्यु माने डाकू की तरह हम अपने ले सकते हैं, लेकिन दास हत्या के बारे में कहीं भी नहीं बताया गया है। ऋग्वेद में किसी भी प्रकार के न्यायाधिकारी की बात नहीं की गई है। कोई न्यायाधिकारी हुआ करता था उस समय, ऐसा उल्लेख हमें पढ़ने को नहीं मिलता है।
इसके बाद में देखिएगा, इसकी जो अनेक बातें हैं ना वो अवेस्ता से मिलती हैं। जैन अवेस्ता जिसकी हमने बात की थी, जो ईरानी भाषा का प्राचीनतम ग्रंथ है, जो ईरानी आर्य थे है ना, उनका ग्रंथ था जैन अवेस्ता। तो इस ऋग्वेद की अनेक बातें जो हैं हमें किससे मिलती जुलती देखने को मिलती हैं, तो जैन अवेस्ता से देखने को मिलती हैं। ऋग्वेद का जो पाठ करने वाला पुरोहित हुआ करता था उसे होत्र या होता कहते थे। अब अगर आपसे पूछा जाए भी होत या होत्र क्या है या फिर होता क्या है, तो होता क्या है, <clears throat> Rigveda का पाठ करने वाला पुरोहित है जिसे अपने होता कहते हैं। इसमें नवा मंडल जो है वो सोम को समर्पित है। नवा मंडल किसको समर्पित है? सोम को समर्पित है दोस्तों। दसवां मंडल का जो पुरुष सूक्त है उसमें शूद्रों का उल्लेख किया गया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शूद्र शब्द का उल्लेख जो है वो किसमें किया गया है? दसवां मंडल जो है जो बाद में जोड़ा गया, याद आ गया होगा अभी। वंश मंडल कौन से हैं? दो से लेकर के सात तक के, और बाकी जो मंडल हैं वो बाद में जोड़े गए हैं। इनमें से दसवां मंडल भी एक है, एक और सात आठ नौ आठ नौ दस तीन बाद वाले ये बाद में जोड़े गए हैं और एक पहले का। तो इस सब इस दसवें मंडल का जो पुरुष सूक्त है उसके अंदर शूद्र का उल्लेख हमें देखने को मिलता है। अब हम बात करें ऋग्वेद के जो मंडल हैं उनमें कौन कौन से मंडल को किस किस ने लिखा था दोस्तों। ये दस मंडल है हमारे पास में। तो दूसरा जो मंडल है गृत्समद ने लिखा। तीसरा देखिए विश्वामित्र ने लिखा जिसमें गायत्री मंत्र का उल्लेख है। चौथा जो है उसको वामदेव ने लिखा, कृषि संबंधी प्रक्रिया है। पांचवा जो मंडल है उसको अत्रि ने लिखा। छठा भारद्वाज ने लिखा। सप्तम वशिष्ठ ने लिखा। आठवां कण्व ऋषि और अंग ऋषि ने लिखा। और नौवां पवमान अंगिरा ने लिखा जिसमें सोम का वर्णन आपको देखने को मिलेगा। दसवां जो है क्षुद सूक्तीय या महासूक्तीय के द्वारा लिखा गया था दोस्तों। अब देखिए दूसरा से सातवां मंडल जो है उसको हमने पहले वंश मंडल भी कहा है। इन्हीं को और क्या कहा जाता है? गोत्र मंडल भी कहते हैं। इनके लिए गोत्र मंडल शब्द का प्रयोग भी किया जाता है क्योंकि इनकी जो रचना है वो गोत्र से संबंधित ऋषि परिवार ने की थी दोस्तों। कौन से ऋषि परिवार ने की थी? गोत्र से संबंधित ऋषि परिवार ने की थी। इसलिए दो से सात मंडल को अपने गोत्र मंडल भी कहते हैं। इन्हें वत्स मंडल भी, वंश मंडल भी कहा जाता है। ऋग्वेद को यूनेस्को की सांस्कृतिक धरोहर में भी शामिल किया गया है। ये भी एक बड़ी अच्छी बात है। फिर अपने बात करें सामवेद की। दोस्तों सामवेद के बारे में जो जो चीज़ें आती हैं, सबसे पहले हम देखें साम का अर्थ। सामवेद में तो साम का अर्थ क्या होता है? ज्ञान।
तो सामवेद में साम शब्द का अर्थ क्या है? ज्ञान। और ये किस लिए जाना जाता है? ये इसलिए जाना जाता है क्योंकि ये भारतीय संगीत शास्त्र का सबसे प्राचीनतम ग्रंथ है। अगर आपसे पूछा जाए भारतीय संगीत शास्त्र का सबसे प्राचीन ग्रंथ कौन सा है, तो यही है। सामवेद जो है वो किससे संबंधित है प्यारे दोस्तों? तो वो संगीत से संबंधित है। गीतों की इसमें बात की गई है, हमने ये भी देखा था इसमें अधिकतर गीत जो है वो कहाँ से लिए गए हैं? ऋग्वेद से ही आते हैं। अब इस सामवेद का जो पाठ करता है, पाठ करने वाला पुरोहित को अपने क्या कहते हैं? उद्गात्र। जैसे ऋग्वेद वाले को अपने होता या होत्र कहा था, वैसे ही सामवेद को जो पढ़ता है उसे अपने क्या कहते हैं? उद्गात्र के नाम से जानते हैं। सामवेद का जो प्रथम दृष्टा है वो वेदव्यास के शिष्य जैमिनी को माना जाता है। सामवेद का प्रथम दृष्टा हम किसको मानते हैं? वेदव्यास के शिष्य जैमिनी को मानते हैं। और ये सामवेद ही है जिसके अंदर अपने को सात सुरों की जानकारी मिलती है। सात सुरों की, सात सुर कौन से? सारे गामा पादा निसा जो है, इनकी जानकारी हमें यहीं से प्राप्त होती है। इनका कोई अरण्यक नहीं है। सामवेद और अथर्ववेद इस प्रकार के वेद हैं जिनका कोई भी आरण्यक नहीं है। सामवेद के उपवेद की बात करें, जैसे ऋग्वेद का उपवेद कौन सा था, तो ऋग्वेद का उपवेद था आयुर्वेद। उसी प्रकार से सामवेद का आयुर्वेद जो उपवेद है वो कहलाता है गंधर्ववेद। इसको अपने भारतीय संगीत का जनक भी कहते हैं। गंधर्ववेद सामवेद का उपवेद है, ये यहाँ पर अपने पढ़ चुके हैं। इसकी दो शाखाएं हैं, तीन शाखाएं हैं, कोथुम, रणायनीय और जैमिनीय। याद रहे तो ठीक है, बाकी तीन शब्द हैं ये याद रखिए कम से कम। पुराणों में सामवेद की सहस्त्र शाखाओं का उल्लेख किया गया है, बहुत सारी शाखाएं बताई गई हैं। सामवेद के दो भाग अपने मानते हैं, पूर्वार्चिक और उत्तरार्चिक। सामवेद के ब्राह्मण की बात करें पंचवीस है, षडवीस है, जैमिनीय है और छांदोग्य उपनिषद है। ये सारे के सारे किससे संबंधित है? सामवेद से संबंधित है। फिर उसके बाद में हम बात करें कौन से की, यजुर्वेद की हम बात करें तो यजुर्वेद जो है, यजुर्वेद में शब्द हमारे पास में आया यजु, और यजु जो शब्द है उसका अर्थ होता है यज्ञ, यानी इसमें यज्ञ और बलि से संबंधित मंत्रों का उल्लेख किया गया है। यजुर्वेद में किसका उल्लेख किया गया है? यज्ञ, यानी यज्ञ और बलि से संबंधित जो मंत्र है उसको। और इसकी विशेष बात यह है कि ये गद्य में भी लिखा गया है और गद्य पद्य दोनों में लिखा गया है, जिसको अपने चंपू काव्य कहते हैं। यजुर्वेद के दो प्रधान रूप हमें देखने को मिलते हैं, कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद। इनके अनुसार बहुत सारे आगे भेद भी हैं जिनको हमें करने की आवश्यकता नहीं है। तो यजुर्वेद में किससे संबंधित जानकारी है? यज्ञ से संबंधित, यज्ञ के कर्मकांड वगैरह इसमें बताए गए हैं कि यज्ञ हमें कैसे करना है, विधियां और कर्मकांडों पर बल दिया गया है। तो इसका जो पाठ करता है, जैसे उसमें होत्रा हमने कहा था ऋग्वेद में, तो इसी प्रकार से यजुर्वेद का जो पाठ करने वाला होता है उसे अधर्व्यु कहा जाता है दोस्तों।
इसका जो उपवेद है वो है धनुर्वेद। जैसे ऋग्वेद का कौन सा था? आयुर्वेद था। इसी प्रकार से यजुर्वेद का उपवेद कौन सा है? धनुर्वेद है। इसमें चालीस मंडल हैं, दो हज़ार मंत्र हैं। इसमें यज्ञ और बलि की विधियों का प्रतिपादन किया गया है। तो यजुर्वेद में किसका? यज्ञ के कर्मकांड, बलि, उन सब की बात की गई है। इसमें हाथियों को पालने की बात भी कही गई है। यजुर्वेद में सर्वप्रथम राजसूय और वाजपेय यज्ञ का भी उल्लेख किया गया है। ये क्या होते हैं ये आगे अपने डिस्कस करने वाले हैं। अब हम बात कर लेते हैं चौथा जो हमारा वेद है सबसे इम्पोर्टेंट, अथर्ववेद। तो अथर्ववेद में क्या है? अथर्वा ऋषि के नाम पे है। सबसे पहली बात तो ये किस पे कि, किसके नाम पे है? अथर्वा ऋषि थे, उनके नाम पे है। अथर्वा ऋषि के नाम पर इसे अथर्ववेद कहते हैं। और अथर्ववेद में है क्या? तंत्र मंत्र है, जादू टोना है, टोटका है, भारतीय औषधि है, विज्ञान संबंधी जानकारी हमें यहाँ से मिलती है। इसकी शाखाएं की बात करें तो दो है, शौनक और पिप्पलाद। इसे ब्रह्मवेद यानी श्रेष्ठ वेद भी अपने कहते हैं। ये एक श्रेष्ठ वेद है। इसमें वास्तुशास्त्र का ज्ञान भी है दोस्तों। तो अगर आपसे पूछा जाए वास्तुशास्त्र का ज्ञान हमें कहाँ से मिलता है, तो अथर्ववेद से हमें मिलता है। हमने ये देखा था इसका भी कोई अरण्यक नहीं होता है दोस्तों। अथर्ववेद के उपनिषद कौन कौन से हैं? मुंडक उपनिषद है और मांडुक्य है और प्रश्न है दोस्तों। अथर्ववेद के अंदर कुरु के राजा परीक्षित का उल्लेख किया गया है, जिन्हें मृत्यु लोक का देवता माना जाता है। अथर्ववेद के मंत्रों का उच्चारण करने वाले पुरोहित को हम क्या कहते हैं? ब्रह्म कहते हैं। ये याद रखिएगा। ब्रह्म कौन होता है? अथर्ववेद के मंत्रों का जो उच्चारण करता है। और इसमें ही सभा और समिति जो थी, आर्य की प्रमुख राजनीतिक संस्थाएं थी, सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है अथर्ववेद के अंदर। अथर्ववेद के ब्राह्मण की बात करें तो कौन सा है? गोपथ है। इसमें याज्ञिक अनुष्ठानों का वर्णन नहीं किया गया है। हमने पहले भी कहा था इसको वेदत्रय में शामिल नहीं करते हैं अथर्ववेद को। क्यों? क्योंकि ये यज्ञ से संबंधित नहीं है। अथर्ववेद के उपनिषद मुंडक, मांडुक्य और प्रश्न है। इसमें मगध और अंग क्षेत्र में रोग फैलने की बात कही गई है। इसका उपवेद जो है वो शिल्पवेद है। काशी का प्राचीनतम उल्लेख हमें इसी में पढ़ने को मिलता है। ये पढ़ चुके हैं अपने, सभा व समिति की दो पुत्रियां कहा गया है। अब हम यहाँ देख लेते हैं प्रमुख यज्ञ कौन कौन से हुआ करते थे। ऋग्वैदिक जो यज्ञ है उनकी बात करें तो एक तो राजसूय यज्ञ है, एक वाजपेयी यज्ञ है और तीसरा अश्वमेध यज्ञ है, जिनके विषय में हमें बात करनी है। तो राजसूय यज्ञ कौन सा होता था? राज्य के सिंहासनारोहण से संबंधित होता था। यानी राजा जब राजा बनता था, सिंहासन धारण करता था, सिंहासन ग्रहण करता था, तब ये राजसूय यज्ञ हुआ करता था। ये एक राजकीय संस्कार माना जाता है। इसमें राजा जो है वो पुरोहित से धनुष बाण लेकर के स्वयं को राजा घोषित किया करता था।
ये एक वर्ष तक चलता था। प्रारंभ की बात करें तो बाद में धीरे धीरे ये अभिषेक तक सीमित हो गया, राज्याभिषेक हो जाता था, फिर खत्म हो जाता था। इसका उल्लेख हमें ऐतरेय ब्राह्मण में देखने को मिलेगा। वाजपेयी यज्ञ अभी हमने देखा भी था, इसका जो संबंध है वो शौर्य प्रदर्शन और मनोरंजन से है। वाजपेयी का शाब्दिक जो अर्थ होता है शक्ति का पान, और ये कितने दिन चलता था? सत्रह दिन चलता था। जिस यज्ञ में शौर्य प्रदर्शन किया जाता था, मनोरंजन की बात होती थी, तो वो वाजपेयी यज्ञ हुआ करता था। फिर आता है अश्वमेध यज्ञ, मेघ नहीं मेध यज्ञ। अश्वमेध का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है घोड़े की बलि। तो राजनीतिक विस्तार के लिए ये यज्ञ किया जाता था, इसमें घोड़े की बलि दी जाती थी। इसमें घोड़े को स्वतंत्र छोड़ दिया जाता था, वो जहाँ जाना चाहे वहाँ तक जा सकता था, उसको कोई रोकता नहीं था। अगर कोई राजा रोक लेता था तो इसका मतलब है कि उसको उसके साथ में युद्ध करना पड़ेगा। इसके साथ में सैनिक भी रहते थे। तो इस प्रकार से जो यज्ञ होता था उसे अश्वमेध यज्ञ कहते हैं। वो घोड़ा जितने भी क्षेत्रों में घूम आता था उस सभी क्षेत्रों पर राजा का क्या हो जाता था, अधिकार हो जाया करता था। फिर एक अग्निष्टोम यज्ञ आता है, देवताओं को प्रसन्न करने के लिए अग्नि को पशु बलि दी जाती थी। इसमें ये एक ही दिन चलता था, इसमें सुबह दोपहर शाम को सोमरस का पान किया जाता था। फिर हम बात कर लेते हैं आरण्यक की। तो आरण्यक क्या है दोस्तों? आरण्यक जो है सबसे पहले देखिए वेद है, फिर ब्राह्मण है, फिर आरण्यक कहते हैं। तो मूलतः ब्राह्मण ग्रंथों के परिशिष्ट के रूप में क्या लिखे गए थे? आरण्यक लिखे गए थे। वनों में रचे जाने के कारण ये क्या कहलाए? आरण्यक कहलाए। वर्तमान में सात आरण्यक उपलब्ध हैं, ऐतरेय, तैत्तिरीय, माध्यंदिन, संख्यायन, मैत्रायणी, तलवकार और बृहदारण्यक। ये इतने जो आरण्यक है वो उपस्थित है दोस्तों। फिर हम बात करें उपनिषदों की, तो उपनिषद क्या है? उपनिषद भारतीय दार्शनिक विचारों का सबसे प्राचीनतम संग्रह माना जाता है और ये जो उपनिषद है वो शुद्धतम ज्ञान पर पक्ष के ऊपर बल देता है। तो उपनिषद क्या है दोस्तों? भारतीय दार्शनिक विचारों का सबसे प्राचीन संग्रह माना जाता है। उपनिषदों को भारतीय दर्शन का स्रोत, भारतीय दर्शन का जनक, भारतीय दर्शन का पिता भी कहा जाता है। अगर आपसे पूछा जाए उपनिषदों की संख्या कुल कितनी है तो एक सौ आठ है और ये वेदों से ही संबंधित होते थे। कठोपनिषद एक उपनिषद है जिसमें यम और नचिकेता का संवाद है। ये आपसे पूछ लिया जाता है यम नचिकेता संवाद किस उपनिषद में है, तो आपका आंसर होना चाहिए कठोपनिषद। इसमें यमराज ने नचिकेता को अध्यात्म तत्व की शिक्षा दी थी, जिसका उल्लेख इसके अंतर्गत किया गया है। भारत का आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते जो हम पढ़ते हैं वो भी एक उपनिषद से लिया गया है जिसका नाम है मुंडकोपनिषद। राजा की उत्पत्ति का जो सिद्धांत है वो सबसे पहले में ऐतरेय ब्राह्मण से देखने को मिलता है।
वेदांग की बात करें तो छह है। शिक्षा वेदाई पुरुष के नाक मानी जाती है, व्याकरण वेदाई पुरुष का मुख माना जाता है, छंद वेदाई पुरुष के पैर माने जाते हैं, कल्पसूत्र है, निरुक्त है और ज्योतिष है। ये कितनी है वेदांगों की संख्या कितनी अच्छी है, यहाँ से संख्या सिर्फ पूछ सकता है वो, और कोई ज़्यादा गहरा क्वेश्चन यहाँ से नहीं बनता है। या ज़्यादा से ज़्यादा पूछे कि वेदों की या वेदाई पुरुष की नाक किसे कहा गया है शिक्षा को, मुख किसे क्या कहा गया है व्याकरण को, और पैर किसे कहा गया है छंद को कहा गया है। वेदों से संबंधित ब्राह्मणों की बात करें तो ऋग्वेद का जो ब्राह्मण है इनकी व्याख्या करने के लिए थे ये ऐतरेय ब्राह्मण, वेदों की व्याख्या करने के लिए ब्राह्मण लिखे गए थे। फिर सामवेद आता है, पंचविश जैमिनीय है इसमें। यजुर्वेद का ब्राह्मण है शतपथ और अथर्ववेद का ब्राह्मण है गोपथ। इनकी बात हमने जब वेदों को पढ़ा था तब भी की थी दोस्तों। वेदों से संबंधित उपनिषद की बात करें तो ऋग्वेद का ऐतरेय, सामवेद का छांदोग्य, यजुर्वेद का बृहदारण्यक और अथर्ववेद का मुंडक उपनिषद है दोस्तों। ये वेदों से संबंधित उपनिषद है। अब वेदों से संबंधित अरण्यक की बात करें तो ऋग्वेद का ऐतरेय, सामवेद का जैमिनीय, यजुर्वेद का बृहदारण्यक, अथर्ववेद का कोई अरण्यक नहीं है दोस्तों। वेदों से संबंधित उपवेद ऋग्वेद का आयुर्वेद है, सामवेद का गंधर्ववेद है, यजुर्वेद का धनुर्वेद है और अथर्ववेद का शिल्पवेद है दोस्तों। विशेषज्ञ पुरोहितों की बात करें तो होत्र, होत्र क्या होता था ये देखिए, हम कहें कि कुछ पुरोहित जो है स्पेशलिस्ट हुआ करते थे, जो वही काम करते थे। तो ऋग्वेद का पाठ करने वाला क्या कहलाता था? होत्र कहलाता था। सामवेद का गायन करने वाला उद्गाता, अथर्व्यो यजुर्वेद संहिता का मंत्रोच्चारण करने वाला कहलाता था। इसमें पशु बलि में भी हस्त कार्य की आवश्यकता को भी इसने पूरा किया था। ब्रह्मा इस युग के ब्रह्मा जो हुआ करते थे ना, ये वो पुरोहित हुआ करते थे, ये जांच करते थे भी यज्ञ जो चल रहा है ना वो सही विधि से किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा, उसमें मंत्र जो पढ़े जा रहे हैं उनका उच्चारण सही है या नहीं, क्या को कहीं को तो नहीं बोल रहे हैं, कुछ और तो नहीं बोल रहे हैं, कुछ छोड़ तो नहीं रहे हैं, किन्हीं कर्म कांडों का, अग्नि का, घी का, किसी का कम प्रयोग कर रहे हो, किसी का ज़्यादा प्रयोग कर रहे हो, कुछ अनर्गल चल रहा हो, इन सभी की बात जांच जो है वो इनके द्वारा की जाती थी। अब हम बात करते हैं ऋग्वैदिक काल की, जिसे अपने पूर्व वैदिक काल भी कहते हैं। ऋग्वैदिक काल की अगर साहित्यिक प्रमाण की बात करें तो ऋग्वेद है, यानी जिस काल में ऋग्वेद लिखा गया उसे अपने ऋग्वैदिक काल कहते हैं। ऋग्वैदिक काल में ही ऋग्वेद की रचना की गई थी। ये कब से कब तक था? पंद्रह सौ से एक हज़ार ईसा पूर्व तक हमने इसको माना था। पूर्व वैदिक काल की सारी जानकारी हमें ऋग्वेद से प्राप्त होती है।
ऋग्वैदिक काल में आर्यों का जो विस्तार है अफगानिस्तान एवं पंजाब में भी था दोस्तों। ऋग्वेद आर्य कैसा जीवन व्यतीत किया करते थे? घुमक्कड़ जीवन यापन करते थे। इनका प्रमुख व्यवसाय पशुपालन है। घुमक्कड़ जीवन के कारण कृषि का पूर्ण विकास जो है वो इस काल में नहीं हो पाया था। कौन से में? ऋग्वैदिक काल की बात करें दोस्तों, इसे हमने दो भागों में बांटा है ना, वैदिक काल को, ऋग्वैदिक और उत्तर वैदिक काल को। तो ऋग्वैदिक लोग जो थे वो कैसे थे? घुमक्कड़ थे, इसलिए स्थायी कृषि का यहाँ पर विकास नहीं हो पाया था। ऋग्वैदिक भौगोलिक विस्तार की बात करें तो ये कहाँ थे? सप्त सिंधु प्रदेश में रहते थे, यानी सात नदियों वाले क्षेत्र को सप्त सिंधु कहते हैं। ये सात नदियां कौन कौन सी हैं? सिंधु है, वितस्ता है, अस्किनी है, परुष्णी है, विपाशा है, शतुद्री है और सरस्वती है। पंचजन उस समय क्या हुआ करते थे? पांच कबीलों का जो समूह है उसको पंचजन कहते थे। आर्यों के पांच कबीले थे जिनका समुदाय क्या कहलाता था? पंचजन के नाम से जाना जाता था। ऐसा नहीं था कि आर्यों के ही पंचजन थे, इनके अलावा कुछ और जन भी हुआ करते थे जिनके साथ में आपस में इनके झगड़े चलते रहते थे। भारत और देखिए त्रित्सु, भरत और त्रित्सु आर्यों के शासक वंश थे। शासक वंश कौन से थे? त्रित्सु और भरत थे दोस्तों। और पुरोहित वशिष्ठ जो थे इन दोनों के ही समर्थक थे, इनके साथ में भी थे, त्रित्सु के और भरत के साथ में भी हुआ करते थे। बाद में इस देश का जो नाम पड़ा भरत भारतवर्ष, वो भरत कुल के आधार पर ही भारतवर्ष रखा गया था। इस भरत कुल का जो सबसे पहले उल्लेख है वो हमें ऋग्वेद में ही देखने को मिलता है। भरत जो राजवंश था त्रित्सु और भरत में से भरत राजवंश का दस राजाओं के साथ में विरोध था, जिनमें पांच आर्यजनों के प्रधान और शेष आर्योत्तर जन के थे दोस्तों। भरत और इन दस राजाओं के मध्य एक युद्ध हुआ जिसे दसराज्ञ युद्ध के नाम से जानते हैं, जो काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। ये कहाँ लड़ा गया था? तो ये परुष्णी नदी के किनारे तट पर लड़ा गया था दोस्तों। इसमें भरत राजा सुदास जो है, भरत वंश के सुदास राजा की विजय होती है और भरतों की प्रभुता यहाँ पर समाप्त स्थापित हो जाती है। पराजित जन जो हैं उनमें पुरुजन सबसे महान हुआ करते थे। बाद में इनकी संधि, इनकी मैत्री पूर्वों के साथ में हो जाती है और एक ये नया शासक कुल बनाते हैं जिसमें कुरु कहा जाता है, जिसमें भरत और पुरु मिलकर के एक नया शासक वंश जो है वो कुरु बनाते हैं दोस्तों, जिसमें भरत और पुरु दोनों शामिल थे। ऋग्वेद काल के प्रमुख नदियों के वर्तमान नामों की बात करें तो क्रुमु को कुर्रम कहा जाता है, कुभा को काबुल, वितस्ता को झेलम, अस्कनी को चिनाब, परुष्णी को रावी, सतुद्री को सतलज, विपाशा को व्यास, सदानीरा को गंडक, दृष्टावती को घग्गर, दृष्टाद्वती भी कहते हैं अपने इसको, गोमती को गोमल, सिंधु को सिंध, सरस्वती को घग्गर भी कहा जाता है दोस्तों। अब हम बात कर लेते हैं ऋग्वेद काल की राजनीतिक स्थिति कैसी थी। तो ऋग्वैदिक काल जो था उसमें कबीलाई संरचना आपको देखने को मिलेगी। कबीलाई आधार पर ग्रामीण संस्कृति थी। ये गांव हुआ करते थे जो कबीलों के रूप में रहते थे।
राजा को जनस्य, गोपा, पुरभेता, विश्पति, गणपति या गोपति कहा जाता था। जो राजा था उसका नाम क्या क्या हुआ करता था? जनस्य, गोपा, पुरभेता, विश्पति, गणपति, गोपति कहा जाता था। दोस्तों राजा हुआ करता था वही कबीले का मुखिया हुआ करता था और वो किसी विशेष भौगोलिक क्षेत्र का स्थायी निवासी नहीं था। राजा जो था वो भौगोलिक कबीले का मुखिया हुआ करता था, लेकिन ये किसी वैसे भी हमने पढ़ा ना ऋग्वैदिक काल में जो लोग थे वो स्थायी नहीं हुआ करते थे, इसलिए कृषि का भी विकास नहीं हो पाया था। वह किसी विशेष भौगोलिक क्षेत्र का स्थायी निवासी नहीं था। फिर एक कबीला होता था, कुछ लोगों का समूह होता था जिसका मुख्य राजा होता था। वो राजा जो होता था वो किसी भौगोलिक क्षेत्र का नहीं होता था, उन लोगों का राजा हुआ करता था जो कबीले में रहा करते थे। राजा का पद इसलिए वंशानुगत भी नहीं था। राजा का निर्वाचन समिति के द्वारा किया जाता था। अब कौन बनेगा राजा? राजा का बेटा राजा नहीं बनता था, राजा का निर्वाचन समिति के द्वारा किया जाता था। समिति किसकी होती थी? तो समिति में कबीले के वयस्क पुरुष भाग लेते थे और राजा के पास स्थायी सेना और प्रशासनिक तंत्र नहीं हुआ करता था। तो देखिए क्या कहा हमने, राजा कौन हुआ करता था? कबीले का मुखिया था, लोगों का मुखिया था, किसी भौगोलिक क्षेत्र का नहीं। और राजा जो था वो वंशानुगत भी नहीं हुआ करता था। राजा कैसे बनते थे? तो निर्वाचन समिति के द्वारा इसे बनाया जाता था। समिति में वयस्क पुरुष भाग लेते थे। राजा के पास में कोई स्थायी सेना नहीं होती थी, कोई प्रशासनिक तंत्र नहीं हुआ करता था। ऋग्वेद में राजा को पुरोभेता कहा गया है। राजा के बारह उच्चाधिकारी हुआ करते थे जिन्हें रत्नी कहा जाता था। दोस्तों तो रत्नी आपको याद रखना है। रत्नी कौन था? ऋग्वेद काल में राजा जिसे पुरोभेता कहा गया है उसके बारह उच्चाधिकारी होते थे। राजा भूमि का स्वामी न होकर युद्ध का स्वामी हुआ करता था, यानी जब उसको युद्ध लड़ना है तो स्वामी वही हुआ करता था, उसके कहने से सब चलता था। राजनीतिक इकाइयों की बात करें तो सबसे छोटा हुआ करता था गांव। गांव सबसे छोटी ग्राम इकाई हुआ करती थी, जिसमें कई परिवार मिलकर के रहा करते थे और ग्राम का प्रधान जो है वो ग्रामीणी कहलाता था। ग्राम से बड़ी आती थी विश। बहुत सारे गांव मिलकर के गांव मिलकर के क्या कहलाते थे? विश। और इसका जो मुखिया है वो विशपति कहलाता था। जन की बात करें तो अनेक विषय मिलकर के क्या कहलाते थे? जन कहलाते। देखिए सबसे छोटा कौन सा? ग्राम। ग्राम मिलकर के क्या बने? विश। और विश मिलकर के क्या बना? जन। और जन का मुखिया क्या कहलाता था? राजा कहलाता था। अब आपसे पूछा जाए राजा कौन है? राजा जन का मुखिया हुआ करता था। ऋग्वेद में सबसे ज्यादा प्रयोग जो है जन शब्द का हुआ है। ऋग्वेद काल में सबसे बड़ी इकाई कौन सी हुआ करती थी? जन ही हुआ करती थी। जन से बड़ी कोई इकाई नहीं थी। जनपद की बात करें तो ऋग्वेद में जनपद शब्द का उल्लेख हमें देखने को नहीं मिलता है। जनपद नहीं थे, जन तक ही सीमित था। ग्राम, ग्राम से बने विश, विश से बना जन।
सबसे छोटी इकाई ग्राम और सबसे बड़ी जिन थी। फिर हम इसमें राजनीतिक संस्थाओं की बात करें तो विदथ एक राजनीतिक संस्था हुआ करती थी। ये ऋग्वेद की सबसे बड़ी, सबसे प्राचीन संस्था है। ऋग्वेद में सबसे ज़्यादा बार इसका उल्लेख किया गया है। इसमें महिलाएं भाग लिया करती थी। इनका कार्य था युद्ध के माल को बराबर भाग में बांटना। फिर आती है सभा। सभा के लिए नरिष्टि शब्द का उपयोग भी किया जाता है। सभा में राजा के निकटतम व्यक्ति भाग लेते थे, यानी एक तरह की कैबिनेट होगी, इनकी एक मंत्रिपरिषद हुआ करती थी। इसमें महिलाएं भाग ले सकती थी जो सभापति कहलाती थी। तो सभा के अंदर महिलाएं भाग ले सकती थी, विदथ में भी महिलाएं भाग ले सकती थी। सभा को नरिष्टि भी कहा गया है। इसमें राजा के निकटतम लोग रहा करते थे, यानी राजा जिनको मंत्री बनाना चाहता था, तो ये एक प्रकार से राजा की मंत्री परिषद हुआ करती थी। जो महिलाएं इसमें भाग लेती थी वो सभावती कहलाती थी। अब हम बात करें समिति की, तो समिति एक केंद्रीय राजनीतिक संस्था हुआ करती थी। इसमें केवल पुरुष भाग लेते थे दोस्तों। इसका कार्य राजा का चुनाव करना हुआ करता था। सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है, ये अपने पहले पढ़ चुके हैं। स्त्रियां समिति और विदथ में भाग लेती थी। बड़ा अच्छा प्रश्न है। विदथ और सभा, सॉरी स्त्रियां जो है एक तो सभा में भाग लेती थी और एक विदथ में भाग लेती थी। सभा और विदथ में भाग लेती थी, समिति में इनका भागीदारी नहीं हुआ करती थी। बाद में जाकर के बंद भी हो जाती है तीनों में ही। ऋग्वैदिक सामाजिक जीवन की बात करें तो इस समय जो समाज था, सिंधु काल में हमने जहाँ मातृसत्तात्मक देखा, यहाँ ये पितृसत्तात्मक हुआ करता था। यानी पिता की जो संपत्ति होगी उसका उत्तराधिकारी कौन होगा, पुत्र ही हुआ करता था। इस आधार पर परिवार का मुखिया कुलप कहलाता था। कुल का मुखिया यानी परिवार का मुखिया कुलप कहलाता था। समाज समानता की भावना से प्रेरित थे, यानी सारे समाज थे। समाज में वर्ण व्यवस्था कर्म पर आधारित थी, जो कर्म करता था वही उसका वर्ण माना जाता था। वर्ण व्यवस्था पूरी तरह से नहीं आई थी इस समय। समाज की मूल इकाई जो है वो परिवार हुआ करती थी। और परिवार कैसे हुआ करते थे? संयुक्त परिवार जिसमें सारे मिलजुल करके रहते हैं। जो पिता होता था इनमें सबसे बड़ा, उसे गृहपति या कुलपति के नाम से जाना जाता था। महिलाओं को माता के रूप में बहुत सम्मान था। धार्मिक अनुष्ठानों में पत्नी भी भाग लिया करती थी। पुनर्विवाह और नियोग की प्रथा भी यहाँ प्रचलित थी। महिलाओं को शिक्षा प्राप्ति का अधिकार था। कुछ महिलाएं जो अविवाहित रहकर वेदों का अध्ययन करती थी वो अमाजू कहलाती थी। ये क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट। सोलह वर्ष तक अध्ययन करने वाली सद्योवधु कहलाती थी। आजीवन अविवाहित रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाली कन्या को ब्रह्मवादिनी कहते थे दोस्तों। तो ब्रह्मवादिनी कौन सी थी? जो आजीवन अविवाहित रह करके अध्ययन करती थी। सोलह वर्ष तक अध्ययन करने वाली सद्योवधु कहलाती थी। आर्य की सामान्यतः बात करें तो वो शाकाहारी हुआ करते थे। विशेष कोई पार्टी शार्टी है तो फिर वो सोमरस चल जाता था, मांसाहार भी चल जाता था। सुरा को खराब माना जाता था। मछली से ये घृणा करते थे। गाय को अघन्य कहा करते थे, न मारने योग्य। गाय को पवित्र माना जाता था।
खाद्य पदार्थों की बात करें तो अपूप हुआ करता था खाद्य पदार्थ, दूध से निर्मित पुआ था ये, सत्तू सूत जिसको सत्तू कहा जाता है, करम्ब जिसे अपने आजकल दलिया या लापसी के रूप में देखते हैं, क्षीरोदान पाकोदान खीर को जो जौ व दूध से निर्मित होती थी। सोमरस का विशेष महत्व हुआ करता था। वस्त्रों में नीवी पहनते थे शरीर के आंतरिक भाग को ढकने के लिए, वास शरीर के नीचे के भाग को ढकने के लिए, अधोवस्त्र पहनते थे शरीर के ऊपर के भाग को ढकने के लिए। उष्णीय किसे कहते थे? पगड़ी को कहा करते थे। ये नाम है, इनको याद करिएगा दोस्तों। मनोरंजन के साधन के रूप में घुड़दौड़ हुआ करती थी, रथ दौड़, शिकार, आखेट, ये सारा हुआ करता था। समाज में तीन वर्ग थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय और विश वैश्य या सामान्य लोग कहते थे इनको। रंग के आधार पर दो वर्ण थे, आर्य तथा अनार्य, या हम कहें आर्य और दास। इस समय दास प्रथा का भी प्रचलन हुआ करता था और दासों को अपने क्या कहते थे? अब्राहन कहा करते थे। तो अगर आपसे पूछा जाए भी अब्राहन क्या थे, तो अब्राहन किसको कहा जाता था? दासों को कहा जाता था। और दास को कहा जाता था, इसका मतलब दास प्रथा जो है यहाँ पर इस समय प्रचलित हुआ करती थी। ऋग्वैदिक सामाजिक संबंध की अगर बात करें तो इसका आधार गोत्र या जन्म मूलक संबंध हुआ करता था। व्यक्ति की जो पहचान है वो गोत्र से हुआ करती थी। ऋग्वैदिक सामाजिक संबंध जो है वो किसके आधार पर होता था? गोत्र के आधार पर। जन्म मूलक संबंध था और व्यक्ति की जो पहचान है वो गोत्र के आधार पर हुआ करती थी। समाज कुछ हद तक क्या था? समता मूलक हुआ करता था, समान था, यानी समाज में सभी जगह क्या थी? समानता थी, ऊंच नीच हमें यहाँ पर देखने को नहीं मिलती थी। ऋग्वैदिक काल में समाज जो है वो तीन भागों में बंटा हुआ था। तीन भाग कौन कौन से? पुरोहित है, राजन्य है और सामान्य है। तो अगर आपसे पूछा जाए ऋग्वेद काल में समाज कितने भागों में बंटा हुआ था, तो तीन भागों में बंटा हुआ था, पुरोहित, राजन्य और सामान्य। समानता पर आधारित था। गोत्र या जन्ममूलक संबंध इस समय हुआ करते थे। व्यक्ति की पहचान जो है वो गोत्र से हुआ करती थी। समान यानी सभी एक जैसे ही हुआ करते थे, कोई ऊंच नीच उस समय नहीं थी दोस्तों। दसवें मंडल में का जो पुरुष सूक्त है उसमें चार वर्णों की उत्पत्ति का उल्लेख हमें देखने को मिलता है। समाज जो है वो पितृसत्तात्मक था, लेकिन स्त्रियों की स्थिति खराब नहीं थी, ठीक थी। ये आगे उत्तर वैदिक काल में जाकर के खराब होती है। तो समाज मातृसत्तात्मक नहीं था, पितृसत्तात्मक हुआ करता था। स्त्रियों का भी उपनयन संस्कार होता था और शिक्षा की व्यवस्था उनके लिए भी थी। स्त्रियों को पति के साथ यज्ञ में भाग लेने का अधिकार हुआ करता था। अपाला, घोषा, लोपामुद्रा, विश्ववारा, सिक्ता जैसी वैदिक रचनाएं लिखने वाली महिलाएं भी उस समय मौजूद हुआ करती थी।
इस समय बाल विवाह, तलाक, सती प्रथा, पर्दा प्रथा, बहुपत्नी प्रथा, इन सभी का प्रचलन नहीं हुआ करता था। विधवा विवाह और नियोग प्रथा जो है वो इस समय प्रचलन में थी। इस समय कौन कौन सी प्रथाओं की बात थी, तो विधवा विवाह और नियोग प्रथा। तो हम इस तरह से ये कह सकते थे कि इस समय जो समाज था वो समानता पर आधारित हुआ करता था। व्यक्ति को जो पहचान हुआ करती थी वो गोत्र से हुआ करती थी। ऋग्वैदिक सामाजिक संबंध का आधार गोत्र या जन्ममूलक संबंध था। ऋग्वैदिक काल में समाज जो था वो तीन भागों में बंटा हुआ था, पुरोहित, राजन्य और सामान्य। दसवें मंडल में वर्णों की उत्पत्ति की बात की गई है। समाज पितृसत्तात्मक था, पितृ थे, लेकिन स्त्रियों की स्थिति खराब नहीं हुआ करती थी, अच्छी हुआ करती थी। कैसे? क्योंकि स्त्रियों का उपनयन संस्कार पुरुषों के समान होता था, उन्हीं के समान उसको शिक्षा मिलती थी, वो उनके साथ में यज्ञ में भी भाग लिया करती थी। जिसका उदाहरण अपने अपाला, गोशा, लोपामुद्रा, विश्ववारा, सिक्ता जैसी अपने विदुषी महिलाओं को लेते हैं जिन्होंने वैदिक रचनाएं लिखी थी दोस्तों। तो जो महिलाओं के लिए जो उस समय की, आज के समय की बुराइयां हैं वो उस समय नहीं हुआ करती थी, जैसे बाल विवाह, तलाक, सती प्रथा, पर्दा प्रथा, बहुपत्नी प्रथा, ये नहीं थी। तो इसका मतलब स्त्रियों की स्थिति कैसी थी? अच्छी थी दोस्तों। दास प्रथा प्रचलन में थी, लेकिन दास जो हुआ करते थे ना उनको घरेलू कार्यों में ही लगाया जाता था, उन्हें खेती के कार्यों में नहीं लगाते थे। जीवन भर अविवाहित रहने वाली लड़कियों को अमाजू कहते थे, ये अपने पढ़ चुके हैं। मुख्य भोजन इनका हुआ करता था चावल और जौ। घोड़े का मांस अश्वमेध यज्ञ पर खाया जाता था, ये अपने पढ़ चुके हैं। आभूषणों की बात करें तो कर्ण शोभन कान का आभूषण हुआ करता था, कुरीर सिर का आभूषण हुआ करता था, निष्क जो है वो गले में पहना जाने वाला आभूषण है, ज्योचनी जो है वो अंगूठी को कहा करते थे। तो इस प्रकार के आभूषण उनके हुआ करते थे। वैदिक काल में आर्थिक जीवन की बात करें, अपने कौन से वैदिक काल की बात कर रहे हैं? अपने ऋग्वैदिक काल की बात करें तो पशुपालन या पशु चारणिक समाज में पशुपालन जो है इनका मुख्य व्यवसाय हुआ करता था। तो आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या है? पशुपालन है। गाय आर्यों का मुख्य आर्थिक उधार आधार हुआ करती थी और गाय को मुद्रा के रूप में ही समझा जाता था। यानी उस समय की करेंसी क्या हुआ करती थी? गाय। जो सौदे होते थे, दस गाय बीस गाय खरीद लो, आ, किसी चीज़ को खरीदना है तो उसके बदले में गाय देनी पड़ती थी। अधिकांश लड़ाइयाँ जो होती थी वो गायों और पशुओं के लिए ही होती थी। वही पैसे होते थे तो उनके लिए लड़ाइयाँ होती थी। घोड़ा आर्यों का मुख्य उपयोगी पशु माना जाता था। इसके अलावा हाथी, ऊंट, बैल, भेड़ भेड़, बकरी, कुत्ता, इन सभी का भी उपयोग ही लिया करते थे। पशु ही इस काल की जो है वो मुख्य संपत्ति हुआ करती थी।
निष्क गले का आभूषण हुआ करता था, स्वर्ण आभूषण हुआ करता था। और हमने ये देखा था ये जो आभूषण है ये विनिमय के माध्यम के रूप में, यानी जैसे मुद्रा गायों को अपने लेते देते थे उसी प्रकार से निष्क के रूप में भी जो है सौदे हुआ करते थे। सौदे का मतलब आपसे किसी से राशन लेकर के आना है तो निष्क दे देते थे, गाय दे देते थे। इस प्रकार से आप इसको समझ सकते हैं। पणी, पणी किसको कहते थे? मवेशियों का जो, जानवरों का, पशुओं का जो चोर होता था उसे पणी कहा करते थे। कृषि उस समय होनी शुरू हो गई थी। इसमें मुख्यतः जौ की खेती हुआ करती थी। लास्ट में जाकर के स्टार्ट होती है। नमक, कपास, नगर आदि का उल्लेख इसमें नहीं किया गया है। कृषि योग्य भूमि को क्या कहा गया है? क्षेत्र। ये आप एक प्रकार से पूरे वैदिक काल का आर्थिक जीवन भी ले सकते हैं, क्योंकि ऋग्वैदिक प्रारंभिक काल में तो ज़्यादा खेती के प्रमाण हमें नहीं मिलते हैं। धीरे धीरे ये विकसित होनी शुरू हो गई थी। कृषि योग्य भूमि को क्षेत्र कहा जाता था। ऋग्वेद के चौथे मंडल में कृषि संबंधी प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है। भूमि निजी संपत्ति न होकर सामूहिक संपत्ति हुआ करती थी। ये घुमक्कड़ हुआ करते थे, लेकिन धीरे धीरे कृषि की ओर आ जाते हैं। वैदिक काल में आर्थिक जीवन की बात कर रही हैं। ग्रामीण संस्कृति पशुचारण मुख्य और कृषि गौण व्यवसाय हुआ करता था। तो हम देख सकते हैं मुख्य व्यवसाय कौन सा होता था? पशुचारण था। संपत्ति का मुख्य रूप भी कैसा था? गोधन, यानी अब जो कैसे मेरे पास बंगला है, गाड़ी है, पैसा है, बैंक बैलेंस है, तुम्हारे पास क्या है? तो वो कहता था मेरे पास में गाय है, क्योंकि उस समय गाय ही जो है मुख्य धन हुआ करता था, यानी उस समय वही चलता था। उस समय अगर आपको बैक टाइम मशीन से पीछे भेज दिया जाए वैदिक काल में, आप पैसे लेकर के जाओ, कार्ड लेके जाओ, नहीं चलेंगे, वो कहेंगे जी गाय लेके आओ। अब गाय आप कहाँ से लाएंगे, क्योंकि उनको संभाल के रखना भी मुश्किल हुआ करता था। आर्य मुख्यतः तीन धातुओं का प्रयोग किया करते थे, सोना, कांसा और तांबा का प्रयोग किया करते थे। ये लोहे से परिचित नहीं थे। उत्तर वैदिक काल में लोहे का प्रयोग होना शुरू होता है। ऋग्वेद में एक ही अनाज जौ का उल्लेख हमें बार बार पढ़ने को मिलता है। वस्त्र बनाना इनका मुख्य शिल्प कार्य हुआ करता था। ये काम जो है वो स्त्रियां किया करती थी। ऋग्वेद में कपास का उल्लेख हमें देखने को नहीं मिलता। व्यापारियों को पणी कहा जाता है। मुद्रा के रूप में निष्क का उल्लेख है, शतमान का उल्लेख है, लेकिन ये नियमित मुद्राएं नहीं हुआ करती थी। ठीक है, मुद्राओं के रूप में विशेषतः विनिमय के लिए गाय का ही उपयोग होता था। मुद्रा के रूप में निष्क, शतमान है, इनका उल्लेख जरूर किया गया है, लेकिन ये नियमित मुद्राएं नहीं हुआ करती थी। ऋग्वेद काल में धार्मिक जीवन की बात करें तो पशुचारणिक अवस्था में देवताओं का बहुत ज़्यादा महत्व था। ऋग्वैदिक देवता प्रकृति के प्रतिनिधि मानते थे कि प्रकृति है और प्रकृति के देवता है तो ये प्रकृति से हमारी रक्षा करेंगे। तो लोग इनकी पूजा प्रकृति के प्रकोप को कम करने के लिए किया करते थे। देवताओं की तीन श्रेणियां थी। पृथ्वी के देवता, इसमें पृथ्वी, अग्नि, सोम आते थे। अंतरिक्ष के देवता इंद्र, मरुत, पर्जन्य और वरुण आते थे। आकाश के देवता जो हैं सूर्य, अश्विनी, मित्र और पूषण आते थे।
ऋग्वैदिक देवियों की बात करें, अदिति, ऊजा, पृथ्वी, आपय, रात्रि, अरण्यानी, इला, ये सारी ऋग्वैदिक काल की देवियां मानी गई हैं। अगर आपसे पूछा जाए ऋग्वेद काल के सबसे महत्वपूर्ण देवता कौन थे, तो सबसे महत्वपूर्ण देवता इंद्र को मानते हैं अपने। इन्हें पुरंदर कहा जाता था, पुरंदर यानी किलों को तोड़ने वाला। इंद्र को वर्षा का देवता भी माना गया है। ऋग्वेद के दूसरे मंडल में इंद्र की स्तुति में सर्वाधिक मान्य दो सौ पचास सूक्त हैं। हमने पहले भी पढ़ा था इसको कि सबसे ज़्यादा इंद्र का वर्णन किया गया है, दो सौ पचास सूक्त इनसे संबंधित हैं। इंद्र के बाद में अग्नि मुख्य देवता आते हैं। अग्नि देवताओं और मनुष्य के बीच में मध्यस्थ था। ये माना जाता था कि जो भी आहुति अपने अग्नि में डालते हैं वो सीधी देवताओं तक पहुंच जाती है। अग्नि को दो सौ सूक्त समर्पित किए गए थे। वर, वरुण की बात करें तो ऋग्वेद के तीसरे मुख्य देवता कौन थे? वरुण थे। पहले इंद्र है सबसे ज़्यादा चर्चा, दो सौ पचास सूक्त है, फिर अग्नि का नाम आता है, फिर आते हैं वरुण। ये जल और समुद्र के देवता माने गए हैं। वरुण को प्राकृतिक घटनाओं और ऋतुओं का संयोजक माना गया है। वरुणों को असुरों का देवता, समस्त जलनिधि का देवता और ऋतस्य गोपा कहा गया है। ये याद रखिएगा, ऋतस्य गोपा यानी ऋत का जो देवता है वो भी कहा गया है। ऋत अपने कह सकते हैं पूरे ब्रह्मांड की जो हमारी व्यवस्था है जो अपने आप चलती रहती है उसे अपने ऋत कहते हैं दोस्तों। तो इन्हें ऋतस्य गोपा भी कहा गया है। सूर्य को वरुण का नेत्र कहा गया है। आर्य बहुल देववादी थे, यानी बहुत सारे देवताओं को मानते थे, लेकिन इसके बाद में भी एकेश्वरवाद में विश्वास था इनका, ये प्रकृति पूजक हुआ करते थे। वैदिक काल में धार्मिक जीवन चल रहा है, पशु काल में ये अपने पढ़ चुके हैं। वैदिक काल में प्रयुक्त होने वाले कुछ शब्द देख लेते हैं अपने। राजा को गोप्ता कहा गया, बढ़ई को तक्षण, वाजरपति चारागाह प्रमुख हुआ करता था, अतिथि को गोहंता या गोहन, नाई को वाप्ति, कुलप परिवार का प्रधान हुआ करता था, युद्ध को गविष्ट, गेसु या गम्य, मरुस्थल को धन्व प्रदेश कहा जाता था, स्पर्श होता था गुप्तचर, गाय को अघन्या, अनाज को धान्य कहा गया, लांगल जो है वो हल को कहा जाता था, खिल्ले चारागाह को कहा जाता था, बेकनाट जो है वो सूदखोर के लिए काम में लिया जाता था। सीता क्या है, खेत में हल चलाने के बाद में जो नालियां या निशान बन जाते थे उनको कहते थे। एक बार फिर से देख लीजिएगा, गोप्ता कौन हुआ करता था? राजा। तक्षण कौन हुआ करता था? बढ़ई। चारागाह प्रमुख व्राजपति। गोहंता या गोहन अतिथि को कहते थे। वाप्ति होता था नाई, परिवार का प्रधान कुलप हुआ करता था। गुप्तचर स्पर्श हुआ करता था। धन्व मरुस्थल हुआ करता था। धान्य अनाज हुआ करता था। सूदखोर बेकनाट हुआ करता था। अघन्या गाय हुआ करती थी जिसको मारना नहीं है। चारागाह को खिलिया कहते थे, खिले भूमि। हल जो है वो उसके लिए लांगल शब्द का प्रयोग होता था। खेत में हल चलाने के बाद में जो नालियां बन जाती थी उसको अपने क्या कहते हैं, सीता के नाम से जानते थे।
तो ये हमारा ऋग्वैदिक काल पूरा हो जाता है। उसके बाद में जो अगला काल आता है उत्तर वैदिक काल, जिसका समय एक हज़ार ईसा पूर्व से छह सौ ईसा पूर्व माना है। अब धीरे धीरे परिस्थितियाँ चेंज होने लगी, जो घुमक्कड़पन था वो कम होने लगा, स्थायी निवास होने लगे, इसलिए राजा की स्थिति में परिवर्तन हो गया, सभा समिति की स्थिति में परिवर्तन हो गया, महिलाओं की स्थिति में परिवर्तन हो गया। यहाँ आकर के काफ़ी ज़्यादा चेंज हो जाता है दोस्तों। अब इसमें क्षेत्रगत राज्यों का उदय होना शुरू हो गया। कबीले आपस में मिलकर के राज्यों का निर्माण करने लगे। जैसे हमने देखा था ना, बहुत सारे कबीले हुआ करते थे, जन थे, है ना, तो कबीले आपस में मिलकर के राज्यों का निर्माण करना शुरू कर देते हैं। तकनीकी दृष्टि से लौह युग की शुरुआत इसी समय मानी जाती है। <coughs> सबसे पहले लोहे को आठ सौ ईसा पूर्व गंगा यमुना दोआब में अतरंजी खेड़ा से प्राप्त किया गया था। यहाँ से हमें इसके अवशेष मिलते हैं। उत्तर उत्तर वैदिक काल में अथर्ववेद में लोहे के लिए श्याम अयस और कृष्ण अयस शब्द का प्रयोग किया गया है, तो यहाँ से हमें इसका उल्लेख मिल जाता है। इस काल में वर्ण व्यवस्था का जन्म हो गया था दोस्तों, पहले नहीं थी, कर्म के आधार पर वर्ण हुआ करते थे, अब स्थिति चेंज हो गई है। साहित्यिक स्रोतों की बात करें तो सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद ये तीनों इसी समय के हैं। ऋग्वेद ऋग्वैदिक काल का है, बाकी तीन बाद के हैं। तो सामवेद हम पहले पढ़ चुके हैं। सामवेद भारतीय संगीत शास्त्र पर प्राचीनतम पुस्तक मानी जाती है, भारतीय संगीत का जनक भी मानते हैं। उद्गात्र कौन होता है, इसके मंत्रों का उच्चारण करने वाला। यजुर्वेद में यज्ञ संबंधी जो रिवाज है, बलि संबंधी जो बात है, उसको बताया गया है। अथर्ववेद में जादू टोना, तंत्र मंत्र की जानकारी, इसमें औषधि विज्ञान, लौकिक जीवन के विषय में भी हमें जानकारी प्राप्त होती है। उत्तर वैदिक काल में राजनीतिक जीवन की बात करें, जो शासन कैसे होता था, तो जीवन में कृषि के कारण हुए स्थायित्व के कारण राजा का पद अब वंशानुगत हो गया। देखो, ऋग्वैदिक काल में हम बात करें तो राजा का पद जो है वो वंशानुगत नहीं था। राजा जो है वो कबीले का मुखिया हुआ करता था, भूमि का मुखिया नहीं हुआ करता था, वो किसी क्षेत्र के लिए नहीं हुआ करता था। उत्तर वैदिक काल में आते आते कृषि स्थायी होनी शुरू हो गई, तो राजा का पद भी क्या हो गया, वंशानुगत हो गया, और कर को राजा ने अपना अधिकार बना लिया। अब वो जनता से टैक्स लेना शुरू कर दिया, वो उसका अधिकार हो गया। बलि किसको कहते हैं, कर को कहते हैं दोस्तों। राजा समाज में स्वयं को विशिष्ट दर्शाने के लिए विभिन्न प्रकार के यज्ञ करने लग गया कि ये तो सिर्फ राजा कर सकता है, जैसे अश्वमेध वगैरह है, इनको करना शुरू कर दिया था। इसके बाद में देखिएगा, जो सांस्कृतिक सॉरी राजनीतिक संस्थाएं थी उनका भी पतन होना शुरू हो जाता है। कृषि के लिए भूमि का महत्व बढ़ने के कारण बहुत सारे जनपद बने, जन थे उस समय, जनपद नहीं थे। इस काल में सर्वप्रथम राष्ट्र शब्द जो है वो प्रयोग में आना शुरू हो गया। परिवार का मुखिया गृहपति और गण का मुखिया गणपति कहलाया। इंद्र के स्थान पर अब प्रजापति जो है वो लोकप्रिय देवता बन गए थे। जैसा हमने देखा उस समय इंद्र ही मुख्य हुआ करते थे, अब प्रजापति मुख्य हो गए थे दोस्तों।
चारों दिशाओं को जीतने वाला राजा एक राट की उपाधि धारण करता था, यानी जिसने चारों दिशाओं में शासन कर लिया हो वो एक राट कहलाता था। कबीलाई ढांचा अब धीरे धीरे टूटने लगा। पहली बार क्षत्रिय राजाओं का उदय यहाँ पर होना शुरू हो गया। जन का स्थान जो है जनपद ने ले लिया। युद्ध अब देखिए गायों के स्थान गायों के लिए नहीं होता था, बल्कि क्षेत्र के लिए होना शुरू हो गया, क्योंकि ऋग्वेद काल में क्या था, गाय ही संपत्ति हुआ करती थी। तो अब संपत्ति चेंज हो गई, अब क्षेत्र विशेष पर रहना शुरू कर दिया, खेती होने लग गई, कर लिया जाने लगा। तो युद्ध जो हुआ करता था गायों के स्थान पर क्षेत्र के लिए होना शुरू हो गया। सभा और समिति पर राजाओं, पुरोहितों और धनी लोगों का अधिकार हो गया। ये भी हमने देखा था, जो संस्थाएं थी ना, राजनीतिक संस्थाएं, राजनीतिक संस्थाएं कौन सी थी, सभा, समिति, इनका क्या हो गया, पतन हो गया। इन पर राजा, पुरोहित और धनी लोगों का ही अधिकार हो गया, वही इसमें कार्य करना शुरू करते थे। विदथ जो हुआ करती थी उसको तो समाप्ति कर दिया गया। स्त्रियों को सभी की सदस्यता से बहिष्कृत किया। जैसे सभा समिति में पहले भाग तो लेती थी, अब तो सभा और विदथ में भाग तो लेती थी, लेकिन अब तो किसी में भी भाग नहीं ले सकती थी। राजा बहुत ताकतवर हो गया और राष्ट्र शब्द की उत्पत्ति हुई। बलि के अलावा भाग और शुल्क दो नए कर भी इस समय आ गए थे। राजा की सहायता करने वाले उच्च अधिकारी क्या कहलाए, रत्निन। तो यहाँ से क्वेश्चन जो बनता है भी रत्निन हम किसे कहते हैं, राजा की सहायता करने वाले जो उच्च अधिकारी आई ए एस ऑफिसर कहलाते थे ना। राजा कोई स्थायी सेना अब भी नहीं रखता था। सामाजिक जीवन की बात करें तो यहाँ वर्ण व्यवस्था जो है वो कठोर रूप लेना शुरू कर दिया। वर्ण व्यवस्था कर्म के स्थान पर न होकर के जन्म आधारित हो गई, क्योंकि ऋग्वैदिक काल में हमने देखा था जो चार वर्ण हैं, है ना, ब्राह्मण, वैश्य, क्षत्रिय, शूद्र वाले, वो कर्म के आधार पे थे। अब कर्म न होकर के जन्म इनका मुख्य आधार हो गया और समाज जो है वो चार वर्णों में बंट गया था। इस समय चार वर्ण हो गए जो जिनके अभी हमने बात की थी। धर्मकांड व कर्मकांड इस समय जटिल हो गए थे, जिससे ब्राह्मणों की शक्ति बढ़ गई, क्योंकि हर आदमी नहीं कर पाता था, वही किया करते थे। ब्राह्मण, क्षत्रिय व वैश्य ही उपनयन संस्करण करने के अधिकारी थे। तीनों को द्विज कहा गया। शूद्र अलग हो गए यहाँ पर आकर के। युद्ध व कृषि में लोहे के प्रयोग में मूलभूत परिवर्तन आने लगे। एक शस्त्रधारी और शक्तिशाली नए वर्ग का उदय हुआ जिसे क्षत्रिय कहा गया। उत्तर वैदिक काल में ही गोत्र प्रथा का प्रारंभ हुआ। अगर आपसे पूछा जाए गोत्र प्रथा कब आई, उत्तर वैदिक काल में। महिलाओं की स्थिति में गिरावट हो गई क्योंकि इसके शिक्षा के अधिकार सीमित हो गई। शूद्रों का उपनयन संस्कार बंद कर दिया गया। सबसे पहले चार आश्रमों की बात करें तो कहाँ मिलते हैं, जाबालोपनिषद जो हैं वहाँ पर हमें चारों आश्रम देखने को मिलते हैं।
गृहस्थ आश्रम वाले गृहस्थ आर्य जो थे वो यज्ञ किया करते थे। ब्रह्म यज्ञ, पितृयज्ञ, देव यज्ञ, भूत यज्ञ, मनुष्य यज्ञ। ये कोई देखिए विशेष बात नहीं है, सभी जानते हैं, बड़ी सामान्य सी बात है। उत्तर वैदिक काल में आर्थिक जीवन को थोड़ा सा देख लेते हैं। उत्तर वैदिक काल में स्थानबद्ध कृषि अर्थव्यवस्था शुरुआत हुई है ना, एक स्थान पर रह करके फसलों का विविधीकरण भी यहाँ इस समय हुआ। मुख्य फसल की बात करें, जौ के स्थान पर क्या हो गई, गेहूं हो गया। चावल को ब्रीही कहा जाता था। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, ब्रीही किसे कहते हैं, तो चावल को ब्रीही कहा जाता है दोस्तों। लोहे के प्रयोग ने आर्थिक गतिविधियों में क्रांतिकारी परिवर्तन ला दिया। लोहे के द्वारा वनों को साफ करके कृषि योग्य भूमि बढ़ाई गई। लोहे के फाल के द्वारा गहराई तक हल चलाने में मदद मिली। इससे कृषि की उपज भी बहुत ज़्यादा बढ़नी शुरू हो गई दोस्तों। अब एग्रीकल्चर यहाँ से अच्छी चलनी शुरू हो गई थी क्योंकि औजार हमारे पास में आ गए थे। उत्तर वैदिक काल की विशेषता थी चित्रित धूसर मृद भांड। व्यापारिक श्रेणी के प्रधान को श्रेष्ठी कहा जाता था। उत्तर वैदिक काल में कपास का उल्लेख नहीं है, ऊन का उल्लेख आपको देखने को मिलेगा। इस समय सभ्यता की बात करें तो ग्रामीण ही हुआ करती थी, लेकिन इसके अंतिम काल में आपको नगरों का आभास मिलेगा, जैसे हस्तिनापुर और कौशाम्बी जो है प्राथमिक प्रारंभिक नगर माने जाते हैं। नियमित सिक्के अभी तक नहीं प्रारंभ हुए थे, जैसे आप आप नोट और सिक्के देखते हैं। सर्वप्रथम अथर्ववेद में चांदी का उल्लेख आपको देखने को मिलेगा। लाल मृद भांड इस समय सबसे ज़्यादा प्रचलित थे। अभी हमने देखा भी ना, मृद भांड इसकी विशेषता थी, है ना। सर्वप्रथम अथर्ववेद में चांदी का उल्लेख मिलता है, यहाँ से पूछा जा सकता है। चांदी का सबसे पहला उल्लेख आपको अथर्ववेद में मिलेगा। धार्मिक जीवन की बात करें तो धार्मिक अनुष्ठान और कर्मकांड बढ़ गए। यज्ञ में पुरोहितों की अधिक आवश्यकता होने लगी। धर्म का जो अब स्वरूप है वो बहुदेववादी हो गया। अब धर्म जो है वो भौतिक सुखों की प्राप्ति के लिए होना शुरू हो गया था। प्रजापति की अगर हम बात करें, विष्णु की बात करें, रुद्र की बात करें, ये महत्वपूर्ण देवता के रूप में स्थापित हो चुके थे। पूषण शूद्रों के देवता थे। ये क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है, शूद्रों के देवता कौन है? पूषण को माना जाता है। यज्ञ का महत्व बहुत बढ़ा, लेकिन जटिल कर्मकांड इसके साथ में आ गए। मृत्यु की मृत्यु जो शब्द आप सुनते हैं, इसके सबसे पहले चर्चा आपको शतपथ ब्राह्मण में मिलेगी और मोक्ष की उपनिषद में देखने को मिलती है। पुनर्जन्म बृहदारण्यक में आपको देखने को मिलेगा। ऋग्वेद देवता इंद्र व अग्नि का महत्व कम हो गया। प्रजापति अब जो है मुख्य, प्रजापति जिसको ब्रह्म कहते हैं, सृष्टि के निर्माता के रूप में सर्वोच्च स्थान ले लेते हैं दोस्तों। पशुओं के देवता रुद्र उत्तर वैदिक काल में शिव के रूप में प्रतिष्ठित हुए थे। पशुओं के देवता हैं रुद्र, जो उस समय सबसे ज्यादा प्रसिद्ध हुए थे दोस्तों।
विष्णु भी जो है सृष्टि के संरक्षक के रूप में पूजे जाने लगे थे विष्णु। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की क्लास। हमने ऋग्वैदिक और उत्तर वैदिक काल को पूरे अच्छे से कर लिया, कुछ भी नहीं छोड़ा। ये पर्याप्त मैटर है दोस्तों, इतना पढ़ लोगे तो मुझे नहीं लगता कि इसके बाद में किसी भी परीक्षा के लिए कुछ बचता है आपके लिए। तो फिर भी आपको रीट में पढ़ना है, इसमें N C E R T R B सब कुछ हमने जो बेस्ट चीज़ें हैं वो सारी शामिल कर ली है। मुझे उम्मीद है आपने काफ़ी कुछ सीखा होगा, आपको क्लास पसंद आई होगी। सच में पसंद आई हो तो दिल से लाइक करके जाना, दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करना, उनको बताना ज़रूर कैसा लगा, क्या वो सुधार चाहते हैं या कोई आपकी क्वेरी हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। कमेंट ज़रूर कीजिएगा, आपके कमेंट हमारे लिए ऑक्सीजन का काम करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर नहीं किया है तो। आगे जब पात्रता परीक्षा पूरी हो जाएगी तो हम मुख्य परीक्षा की तैयारी भी आपको करवाएंगे दोस्तों, और भी बहुत सारी तैयारियां यहाँ पर चलती रहती है। बेल आइकन दबा लेना ताकि क्लास आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक यूँ ही बने रहिए हमारे साथ। Thank you very much.